मेरा नाम सुनैना है। मैं एक प्राइवेट स्कूल में काम करती थी। मेरी दो बहनें थीं जो मुझसे छोटी थीं। जब से मैंने स्कूल में काम करना शुरू किया था, मैं अपनी पूरी तनख्वाह माँ को दे देती थी। एक दिन जब मैं काम से घर आई तो घर पर कुछ मेहमान आए हुए थे। उन्हें देखकर मैं रुक गई, क्योंकि माँ ने मुझे उनके बारे में कुछ नहीं बताया था। मैंने उन्हें हल्की सी मुस्कान दी और बेडरूम में चली गई। बेडरूम में पहुँचते ही मैं चौंक गई, क्योंकि मेरी छोटी बहन सज-धज कर बैठी हुई थी। इसका मतलब था कि वो मेहमान मुझे नहीं, बल्कि मेरी छोटी बहन को देखने के लिए आए थे। एक तरह से मेरी उम्मीदें टूट गई थीं। मेरी उम्र 28 साल हो चुकी थी, लेकिन माँ ने मेरी शादी के बजाय मेरी छोटी बहन की शादी करा दी। इसके पीछे का कारण मुझे अच्छी तरह से समझ में आ गया था। एक के बाद एक उन्होंने अपनी बेटियों की शादी करा दी थी। वो मेरी सौतेली माँ थी। उसने अपनी सगी बेटियों की शादी सही उम्र में ही कर दी, लेकिन वो मेरी तरफ ध्यान देने को तैयार ही नहीं थी। अब दिन ब दिन मुझे शादी न होने का अफसोस होने लगा था, क्योंकि मेरी उम्र भी बढ़ती जा रही थी। फिर कुछ टाइम बाद मैंने घर में ही ट्यूशन क्लासेस लेना शुरू कर दिया। धीरे धीरे पाँच से छह विद्यार्थी मेरे पास ट्यूशन के लिए आने लगे। उन छह विद्यार्थियों के बाद कुछ दिनों में मेरे ट्यूशन में एक सोलह साल का लड़का विशाल आया। उसकी माँ के हाथ में उसका छह महीने का बच्चा और बगल में उसका बड़ा बेटा विशाल खड़ा था। उस महिला ने विशाल को मेरे यहाँ एडमिशन कराया और बोली, मैडम, आप मेरे बेटे को कम से कम चार घंटे ट्यूशन देना। कम से कम आपके डर से थोड़ी पढ़ाई तो कर लेगा। अगले दिन से विशाल मेरे घर आने लगा। वो पढ़ाई में काफ़ी होशियार था। ट्यूशन के दौरान विशाल बहुत अच्छी बातें करता था। उसके साथ ट्यूशन का समय कैसे बीत जाता, यह मुझे पता ही नहीं चलता था। मैं भी अपनी ज़िंदगी में अकेली थी और मुझे भी कोई बात करने वाला मिल गया था। ऐसे ही दिन चल रहे थे। अगले दिन जब विशाल की ट्यूशन का समय हुआ तो वो नहीं आया। अचानक आसमान में बादल छा गए और कभी भी जोरदार बारिश हो सकती थी, इसलिए ट्यूशन में आए हुए बच्चों को मैंने एक घंटे में ही छुट्टी दे दी। एक घंटे के अंदर ही तेज बारिश शुरू हो गई। मैं कुछ देर दरवाजे पर खड़ी होकर बारिश देख रही थी। तभी अचानक कुछ समय बाद विशाल पूरी तरह से भीगा हुआ मेरी तरफ आता दिखा। उसे इस हालत में देखकर मैंने तुरंत उसकी तरफ रुमाल फेंका और उसे घर के अंदर ले आई। घर में आते ही विशाल मुझसे लिपट गया। उसकी इस हरकत का कारण मैं समझ नहीं पाई थी। विशाल उस वक्त रो भी रहा था। मैंने उससे उसके रोने का कारण पूछा तो उसने कहा कि आज उसकी माँ ने उसे मारा है और वह अब घर नहीं जाएगा। उस रात विशाल घर जाने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं था। मैंने उसे अपने घर में खाना खिलाया, लेकिन फिर भी वो अपने घर जाने को तैयार नहीं था। उसकी माँ भी उसे देखने नहीं आई और उसका फ़ोन नंबर भी नहीं लग रहा था। उस रात मैंने उसे अपने घर में ही सुला लिया और वह मेरे कमरे में ही सो गया। अगले दिन सुबह उसकी माँ मेरे दरवाजे पर आई और मुझसे बोली, आप इस लड़के को अपने घर में बिल्कुल भी मत रखो। मैं इससे पूरी तरह से तंग आ गई हूँ। इसे आप यहाँ से निकाल दो, लेकिन अगर आपको अपने पास रखने का इतना ही शौक है तो आप इसे रख लो। मैं आगे से इसकी ट्यूशन की फीस नहीं दूंगी। ऐसा कहकर वो औरत वहां से चली गई। उन्हें अपने बेटे की जरा भी परवाह नहीं थी। विशाल काफी समय से मेरे पीछे लिपटा हुआ था और उसकी माँ के जाते ही उसने मुझे जोर से गले लगाया। मैंने उसे शांत किया। उसका मासूम चेहरा देखकर मेरा दिल भर आया। तब मैंने सोचा कि मैं वैसे भी घर में अकेली रहती हूँ, तो कुछ दिन विशाल को अपने पास रख सकती हूँ। उसकी माँ का गुस्सा शांत हो जाएगा, तब वो अपने बेटे को ले जाएगी। उस दिन के बाद मैंने उसे अपने घर पर ही रखना शुरू कर दिया। वो सुबह के समय स्कूल जाता और शाम को ट्यूशन के वक्त ट्यूशन में बैठता था। तीन चार दिन बीत गए और इन दिनों में विशाल ने मेरे सामने अपने माँ बाप का नाम भी नहीं लिया था। ऐसे ही हर रात विशाल रोज की तरह मेरे कमरे में, मेरे बगल में सोने आया। जब से वो मेरे कमरे में सोने आने लगा था, कमरे की लाइट पूरी तरह बंद कर देता था। इतने अंधेरे में मुझे सोने की आदत नहीं थी, लेकिन विशाल के लिए मैंने खुद को अंधेरे में सोने की आदत डाल ली थी। अचानक उस रात विशाल ने मुझे बहुत जोर से पकड़ लिया। उसकी पकड़ इतनी मजबूत थी कि वह सोलह साल का लड़का है, यह मुझे बिल्कुल भी नहीं लग रहा था। मैं बहुत डर गई थी। ना तो मैं उसके बगल से उठ पाई और ना ही उसकी पकड़ से खुद को छुड़ा पाई। लगभग आधे एक के बाद वो मुझसे अलग हुआ। उस रात मैं बहुत डर गई थी। उसके बगल से उठकर मैं हॉल में चली गई। सुबह जब विशाल मेरे कमरे से बाहर आया तो वो ऐसे बर्ताव कर रहा था जैसे रात को उसने मेरे साथ कुछ किया ही नहीं। उस दिन भी मैंने विशाल की माँ को फ़ोन करने की कोशिश की, लेकिन हमेशा की तरह उनका फ़ोन बंद था। विशाल को अपने घर में रखने का फैसला अब मेरे लिए बहुत बड़ी गलती साबित हो रही थी। अगली रात मैंने विशाल से कहा कि तुम बाहर हाल में सो जाओ, लेकिन उसने मेरी बात नहीं मानी और जिद करके वह मेरे कमरे में आ गया और आते ही कमरे की सारी लाइट बंद कर दी और मेरे बगल में आकर सो गया। अचानक आधी रात को विशाल का वही बर्ताव शुरू हो गया। आज तो वो धीरे धीरे मेरे शरीर पर हाथ फेर रहा था। उसने एकदम से मुझे कसकर पकड़ लिया और मुझे अपनी बाहों में भरने लगा, लेकिन मैं जोर से चिल्लाने लगी। अचानक मैंने कमरे की लाइट ऑन की लाइट जलाते ही मेरी नज़र विशाल पर गई। जब मैंने विशाल को देखा तो उसका चेहरा अजीब सा हो गया था। उसके चेहरे के हाव भाव देखकर मैं बहुत डर गई थी। विशाल की हालत कुछ अलग ही लग रही थी। उसके हाथ पैर बिल्कुल अगड़ गए थे। वो मेरी ओर देखता हुआ कांप रहा था। उसे क्या हो रहा था, यह मेरी समझ में नहीं आ रहा था। तब मैं उसे तुरंत अस्पताल ले गई। अस्पताल पहुंचने पर उसका चेकअप हुआ और पता चला कि विशाल को मिर्गी के दौरे पड़ते हैं। उसकी इस बीमारी का सही इलाज नहीं होने के कारण उसके दौरे बढ़ते जा रहे थे। यानी हर रात विशाल जानबूझकर अजीब तरीके से मुझे कसकर नहीं पकड़ रहा था। पिछले दो दिनों से वह मेरे बगल में होते हुए भी मुझे समझ नहीं आया कि उसे दौरे पड़ रहे थे। अगर आज आप इस लड़के को समय पर अस्पताल नहीं लाते तो उसकी जान भी जा सकती थी। डॉक्टर की बातें सुनकर मैं बहुत डर गई थी, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से विशाल के साथ कहीं ना कहीं मेरा एक परिवार जैसा रिश्ता बन गया था। दो दिन बाद विशाल को अस्पताल से छुट्टी मिल गई। घर पहुंचने पर विशाल मेरे पैर पकड़कर रोने लगा। मैंने उससे कहा कि मैंने तुम्हारे माता पिता को फ़ोन किया था, लेकिन वह फ़ोन उठाने को तैयार ही नहीं है। विशाल बहुत अच्छा लड़का था। मेरी भी शादी करके माँ बनने की उम्र निकल चुकी थी, इसलिए मैंने बिना किसी सोच विचार के विशाल को कानूनी तौर पर गोद ले लिया। उस दिन के बाद हम एक परिवार बन गए और हंसी खुशी रहने लगे। तो धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद है आप लोगों को हमारी यह प्यारी सी काल्पनिक कहानी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं।